अगर आप भी अपने पिता से प्यार करते हैं ना तो इस कहानी को लाज तेक सुनेगा आपके आखों में हासू नहीं रुकेंगे एक गरीब की सार अपने बेटे को पढ़ा लिखा कर आईएस बनाता है एक दिन वह अपने बेटे से मिलने जाता है और उसके कंदे पे हाथ रखके उससे पूछता है बेटा एक बात बताओ हम दोनों में से शक्तिसाली को होन है तो बेटा कहता है पापा मैं हूँ पिता का चेहरा उदर जाता है और वो उदास होके वहाँ से जाने लगते फिर अचानक पता नहीं उनके मन में क्या आता है वो पीछे मूड के फिर से पूछते है बेटे से बेटा एक बार और सोच कर बताना हम दोनों में से शक्तिसाली कौन है तो बेटा कहता है पापा आप तो पिता कहते है बेटा अभी तो तुमने बोला कि तुम हो अभी तुम बोल रहे हो कि आप तो बेटा कहता है पापा जब तक आपका हाथ मेरे कंदे पे है ना तब तक मैं इस दुनिया का सबसे शक्तिसाली आदमी हूँ लेकिन अब आपका हाथ मेरे कंधे पे नहीं है, ये सुनकर पिता के आखों में आश्चु आ जाते हैं, बात तो सच है या, कि अगर पिता का हाथ कंधे पे होना, तो पूरी दुनिया मुठी में लगती है, पिता के लिए दो लाइन है, कि मुझे रख दिया चाओं में, जलते रहे खुद धूप में, देखा है मैंने एक परिष्टा अपने पिता के रूप में